तो स्वागत है साथियों उस दौर में, उस दौर की बात करेंगे। उस दौर में लोगों के पास सुविधाएं कम थी। चूंकि सुविधाएं कम थी तो लोग जो है यूज़ किया करते थे गोबर के कंडे, लकड़ियों को भोजन पकाने के लिए। और ये आप देख सकते हैं इस दृश्य को जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐतिहासिक है। पलायन किया गया और ये जगह आज भी जो है विद्यमान है। चलिए आज कुछ इसका अगला मैं आप सभी के साथ पार्ट साझा करूंगा। इससे पहले भी मैंने आप सभी के साथ इसके दो वीडियोस दिए हुए हैं और मैंने दिखाया है कि किस तरह से क्या स्थितियां हैं। तो आज मैं आपको इसके कुछ और ख़ास दिखाऊंगा। हालांकि अंदर जाना बहुत ही खतरा काफ़ी है, लंबा चौड़ा है, करीब छप्पन से लेकर अट्ठावन के करीब इसमें रूम हुआ करते थे। तो ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से लोग जो हैं अब जा चुके हैं, पलायन किया जा चुका है। इस घर की आप साइज़ देखिए, घर का साइज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, दस बाई दस का रूम है, लेकिन दीवार का साइज़ यहाँ पर काफ़ी मोटा है। चलिए थोड़ा अंदर चलते हैं। ये देखिए, तो ये ऊपर से पूरी तरह से गिर चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। <clears throat> परंतु नीचे से वो जो अगर आप सामने देखें तो वो जो आपको दिख रहा है ये हुआ करता था कोई, पहले लाइट नहीं हुआ करते थे तो दिए वगैरह रखने के लिए। और ये जो आप देख पा रहे हो ये है, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ, इसे खूंटी कहते हैं। और इसका उपयोग किया जाता था कपड़ों वगैरह को टांगने के लिए या फिर कोई सामान को आप बैग में रख के टांग सकते थे। इसे जो है टाड़ा कहते हैं और इसमें आप कुछ चीज़ें रख सकते थे, इसमें दीप भी रख सकते थे, इसमें कोई चीज़ आप रख सकते थे। और ये बेसिकली डिज़ाइन हुआ करता था उस समय, इस पर लोग दिया वगैरह सब कुछ रूम को जलाने के लिए, प्रकाश के लिए, रोशनी के लिए रखा करते थे। देख सकते हैं आप, लोग चले गए हैं। ये आज एक इतिहास है खंडहर, और इस खंडहर को आपको मैं काफ़ी करीब से इसके काफ़ी कुछ मैंने इसके बारे में आप सभी के साथ साझा किया है। पलायन हुआ, लोग चले गए, लेकिन जो यादें हैं वो आज भी इसमें आपको महसूस होंगी अगर जब आप आते हैं तो। अच्छा चलिए मैं आपको अब कुछ अलग चीज़ इसमें दिखाता हूँ। कुछ जिस हिसाब से पहले बना करता था, तो जब लोग यहाँ से गए उस समय, ये देखिए इसे आ, ये जो आप देख पा रहे हो ये थपुआ था, इसे थपुआ कहते हैं। और इसका दो थपुए को मिला के इस तरह से कुछ मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है, दो थपुओं को इस तरह से रखा जाता था और यहाँ बीच में एक नरिया हुआ करती थी।
तो मैं आपको वो डिज़ाइन दिखाऊँ, मैं एक दो नरिया यहाँ से लेके आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से घरों का जो है छत, ये देखिए ये इस तरह से कुछ नरिया रखा जाता था। तो इस तरह से ये कुछ ऊपर का डिज़ाइन हुआ करता था। और ये अगर आप ये पार्ट देखें तो ये पार्ट जो है वो इस साइड से लगाया जाता था, यानी इस तरफ से ये पार्ट लगा के इसको इस तरह से बंद किया जाता था। तो इस तरह से कुछ ये जो आप कंस्ट्रक्शन देख रहे हो, ये कंस्ट्रक्शन तो नहीं, इस पे जो कंस्ट्रक्शन अगर आप देखें, इस पे मैं आपको थोड़ा करीब से चल के दिखाता हूँ। तो ये कंस्ट्रक्शन अगर आप देखेंगे, दूसरे साइड से दिखाता हूँ रुके, तो ये अगर आप देखें, ये जो कंस्ट्रक्शन अगर आप सामने देख पा रहे हो, ये कंस्ट्रक्शन यही है कंस्ट्रक्शन जो मैंने आपको अभी अभी डिज़ाइन दिखाई। और बेसिकली जो ऊपर का है, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो ये जो सामने आप देख पा रहे हो कंस्ट्रक्शन, ये सेम डिज़ाइन है जो मैं आपको नीचे भी दिखा रहा था। तो कुछ इस तरह से घर का निर्माण हुआ करता था और ये पूरी तरह से मिट्टी का जो है बनता था। ये देख सकते हैं आप। चलिए इस कंस्ट्रक्शन का एक ऊपर व्यू देखते हैं हम लोग। ये आप देख सकते हैं कई टन लकड़ियां यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ गिरी हुई हैं चारों तरफ समय के साथ। काफ़ी ऊंचाई है दीवार की, अगर आप देखें ज़मीन से तो वहाँ से लेके काफ़ी ऊंचा है, पंद्रह फीट से ऊपर ही है ये जो इसकी ऊंचाई है दीवार की।
वो झामा ये चीज़ आप देख सकते हैं। धन्यवाद।